प्रेकिवाद आपका स्वागत है, संथाल परगना का सबसे बड़ा शहर देवघर अब वायू मार्क से भी जुड़ जाएगा देवघर में केंडरो और राज्य सरकार की पहल पर डोमेस्टिक एरपोर्ट जल्द बन कर तयार होगा चार दिवारी से रनवे तक का काम शुरू हो चुका है, क्या खासियत होगी देवघर एरपोर्ट की इस रेपोर्ट में देखिए बाबा नगरी देवघर में हर साल करोडों शिद्धालों पहुचते हैं और इसके लिए रील मार्ग और सडक मार्ग ही एक मात्र विकल्प हुआ करता था लेकिन अब देवघर की तस्वीर बदलने वाली है देवघर में एरपोर्ट का निर्मान हो रहा है जिसके लिए दिन राध काम किया जा रहा है देवघर एरपोर्ट 654 अकर में फैला हुआ है जिसकी लेवलिंग और पाउंडरी बॉल का काम शुरू कर दिया गया है देवघर एरपोर्ट के रनवी के लंबाई ठाई हजार मीटर होगी और एरपोर्ट में 320 एरवेस के तो विमान के लेंडिंग और टेक आफ की केपसिटी होगी जिसके लिए बेस भी बनाया जा रहा है इसके लावा टेक्सी स्टैंड और 13 किलो मेटर का एरपोर्ट रोट का भी काम चल रहा है हमारा टार्गेट को दो साल के अंदर पूरव करने का है अभी हमारा पैकेज बन है जिसमें की आपका टोटल जो 654 एकर जो जमीन है टोटल का सारे का लेवलिंग ग्रेडिंग होना है इसमें और हमारा रन्वे बनना है और इसमें टेक्सी ट्रेक बनना है एपरेंट बनना है दो एरबेस 320 के लिए और आइसोलेशन बे बनना है इसमें एरपोर्ट निर्मार को लेकर इस्थानिय लोग काफी उत्साहित हैं इस्थानिय लोगों की मानिय तो आजकल लोगों के पास पैसा जरूर है लेकिन समय नहीं एरपोर्ट बन जाने के बाद समय के काफी बचत होगी इससे न सिर्फ आने वाले शुद्धालों को फायदा होगा बलके इलाज के लिए बाहर जाने और बाहर से इलाज के लिए जहां आने वाले लोगों को भी सहूलियत मिलेगी देवघर को इंटरनेशनल टूरिस्ट सर्कीट से जोरने की गुशना की थी और उन्होंने इस विश पर अमल करते हुए देवघर में एरपोर्ट की सौगाती देवघर एरपोर्ट राजची के लिए मील का पत्थर साबित होगा देवघर एरपोर्ट के आजाने से न सिर्फ शद्धालों को सवधा मिलेगी बलकि देवघर परेटन हप के रोप में भी और आगे बढ़ेगा फ्योरो रिपोर्ट जी मीडिया